अगर आपने हमारा चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो डू सब्सक्राइब साथी साथ प्रेश दे बैल आइकन और यदि आपने हमारे इसी सीरीज के प्रिवियस लेक्चर नहीं देखे हैं तो आप उनको भी एक बार गो थू कर लीजे क्योंकि वो सभी आपके रिविजन के लिए काफी helpful होंगे आपको चीज से जादा से जादा रिटेन हो इसके लिए आपको यही करना पड़ेगा कि आप 2-3 बर इन ही वीडियो को तो आज जो हम देखेंगे वो रहेगा Madhya Pradesh की जन जातिया तो Madhya Pradesh की जन जातियों से related हम कुछ points देखेंगे कुछ questions हम डिसक्स करेंगे और किस टाइप के आप से पूछे जा सकते हैं या क्या आप से देखा जायेगा इसके अंदर में क्या आपको कवर करना है ले आज़ें, यह पे देखेंगे तो सब्से पहली चीज यह होएगी कि चनवाडा में कौन सी जनजाती पाई जाती है, चनवाडा में भास के बार वस्खेंपन Unless बुर्ण जन जाती क ERIC तो यह आपको थोड़ी सी स्टाटिस्टिक रही जो आपको याद रखने पड़ेगी फिर जो हम भारिया जनजाती की बात करेंगे तो यह चिनवाडा में मतलब इसके बाद जनजाती की बात करते हैं गोंड जनजाती की बात करते हैं तो इसका संस्कृतिक अध्यन किस रे किया था तो यह प्रोफेसर शयाम चरण दुबे जी ने किया था जो की मानव शास्त्री थे इसके बाद हम देखेंगे तो ये मध्य प्रदेश में जो भील जन जाती होती है ये जन संख्या के अकॉर्डिंग सबसे बड़ी जन जाती है आप से पूछा जा सकता है कि जन संख्या के अकॉर्डिंग जब हम देखते हैं तो कौन सी जन जाती है मध्यप्रदेश में जो सबसे बड़ी है तो उसका सही आंसर है भील जन जाती तो इनी पॉइंट्स को आप बार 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 रेटेन करते रहें याद करते रहें दो से तीन बार देखते रहें इसी वीडियो को PDF आप हमारे टेलेग्राम चानल पे जाकरके वहां से PDF लेकरके उसे भी वार बार रीट कर सकते हैं जो भी आपको सही लगे इसके बाद हम बात करेंगे तोड़ा जन जाती की तो ये जो है तमिल नाडू में पाई जाती है इसके बाद बैगा जो है बैगा चक्र छेतर मध्यप्रदेश की बैगा जन जाती का मुख्य निवास है जो मुख्यता डिंडोरी जिली के अंतरगत आता है बैगा चक्र छेतर जो है ये बैगा जन जाती का मुख्य निवास है साथी साथी कहां पाया जाता है तो ये डिंडो यह उची भूमी यह मुख्यता चिन्वाडा बैतूल सिवनी मंडला पठारी ऐसे चेत्रों में पाई जाती है फिर हम बात करेंगे भिलाला की तो भिलाला जो है यह भील की उप जाती है इसे उजला भील या चट्रिय भील तथा लंगोट भील भील भी कहा जाता है और इनके दीष निवाज की मात करते है तो अलिराश्पुर धार बढ़वानी ऐसी जगाओं पे पाए जाते है यह जन्जाती सबसाद कर दे Όला आता है निवाज हम बात करेंगे भ भागॉरिया मेल की तो इसे भागॉरिया हाल भी जाता है यह भील जन्जाती का प्रसिद प्रणय प और यहां पर एक नृत्य किया जाता है जिसे हम प्रगोरियांर southwest करते हिए भीलों के जन जाटी से करती है उसके बाद हम बात करेंगे on Nöst के सहर्या का तो। यह जो जन जाती है विशेष पिछोली जाती संभाग में है। कहा है मुख्य निवासन का गौालयर संभाग में और गौालयर में ये भिंड, मुरेन, शिव, पुरी, Guna ऐसी जगाओ पर मिलते हैं और इनके गिवास अस्थान होता है, उसे सहराना बोलते हैं इनके जो सहरिया जनजाती होती है, इनके निवास इस्थान को सहराना कहा जाता है, यह आपको याद रखना पड़ेगा, आपसे पूछा सकते हैं कि सहराना जो है, मतलब किस जनजाती के निवास को कहा जाता है, तो उसका सही आंसर होगा सहरिया, अब हम पार्धी जनजाती के अरवेरक तो इसे आपको ध्यान रखना पड़ेगा इसके बाद नेक्स पॉइंट हम यह देखेंगे कि जो 2011 की जन गरना हुई थी उसके अनुसार जो सरवादिक आदिवासी जिला है वह धार और जबकि जो आदिवासी तो जिले पाया है जाबुँगा बढ़वानी हो गया, मंदला हो गया, चन्वाड़ा हो गया, खरगौन हो गया मद्यप्रदेश में जो अनुसूचित जन जाती है इनकी संक्या होती है 46 आपसे पूछा सकते है कि मद्यप्रदेश की जो अनुसूचित जन जाती है उनकी संक्या कितनी है तो आपको दे देगा बहुत से option जैसे 44 दे दिया 43 दे दिया 50 दे दिया 40 तो सही option रहेगा 46 इसके बा जहाँ पर 25.5% मिलती है और तीसरा है टीकमगर जहाँ पर 25% मिलती है इनकी जन संख्या इसके बाद हम बात करेंगे तो सेवा विवा ये एक ऐसा विवा होता है या एक ऐसा पर्व होता है जो कि गोणों में मनाया जाता है इसे लमसेना विवा भी कहा जाता है यहाँ पर वद मुले चुकाने वाले व्यक्ति को लामा नहीं कहा जाता है, क्या कहा जाता है लामा नहीं, फिर हम बात करेंगे भगर्या जन जाती की, तो जो भगर्या जन जाती है ये गोंड की उप जाती होती है, यहाँ पर जो लोहा सुर होते हैं, ये इनके देवता माने जाते हैं, आप स तो उसका सभी आनसरों का पगरिया जन जाती के या गोंड की उप जाती के इसे बाद याहां पर मुख्यता ये कहां पर पाई जाती हैं तो ये Manala और शेहडोल में पाई जटी है और इसके साथी साथ ये जो अपने इनुसूचित जाती की जब हम बात करते हैं। तो यह कौन सा जिल्ला है, तो सबसे जादा कहां पर है, अलिराजपुर में 89% मितलब 89% जाबुवा में 87% और बढ़वानी में 79% तो एक यह चीज होगे, तो दूसरी चीज सरवादिक जन संक्या के अकॉर्डिंग, जब अपन देखेंगे, तो कहां पर है, धार में है, और सबसे कम कहां पर है, तो यह भिंड में सबसे कम जन जाती पाई जाती है, फिर बैगा जन जाती कि जब हम बात करते हैं, तो यह इसके लावा नाहर और विजवार, ये इसकी कुछ उपजातिया होती है, फिर हम बात करते हैं, तो कुछ points और हम देखेंगे, एक ये है कि जो गूंड होते हैं, इनके द्वारा सुवर की बली चड़ाई जाती है, इसका प्रचलन है, जिससे कहा जाता है, लारू कज, लारू क इसके बाद जो भील जनजाती होती है, ये मुख्यता यहां पर कैसे लोग पाई जाते हैं, ये शिकारी और योद्धा टाइप के लोग यहां पर मिलेंगे आपको, और इसके बाद जो गूंड जनजाती की जब हम बात करेंगे, तो इसका मूल पेशा क्या होता है, तो गू मतलब गुद्णा किसे, ऐसी कॉंसे जनजाती है, जिसमें गुद्णापी होता है, तो यह है बैगा जनजाती, और रंग प्रीए कॉंसी होती है, तो वह होती है भील, इसके बाद जो गूंड जनजाती होती है, ये प्रोटो- ऑस्टरिलॉइड, प्रजाती समूर wordt होता है, जो की Peninsular Region में, मतलब पुराने हिस्से में, भारत की पुराने Peninsular हिस्से में ये सबसे पहले पाया जाता था, गोन जनजाती का, इसके बाद हम बात करेंगे कोर्वा की, तो कोर्वा जो है, ये मुख्य रूप से 36 गड़ राज्य की जनजाती है, कोर्वा मुख्य रूप से 36 जनजाती है, और ये जो है, ये कोल प्रजाती की जनजाती मानी जाती है, पंचायत को, मतलब जो ये कोर्वा लुगों की पंचायत होती है, इसे क्या कहा जाता है, तो इसे कहते है मैयारी, और यहां पर मानजी, एक ऐसा टर्म होता है, एक ऐसा शब्द होता है, जो कि सम्मा तो गोटल प्रता जो है, यह गोण जनजाती में मनाई जाती है, यह उसी की प्रता है, फिर कंगी शिल्प की बात करते हैं, तो यह बंजारा लोगों का होता है, मतलब जो कंगी बनाने की चुकला है, या कंगी कौन बनाता है, तो सबसाद है यह बंजारा लोगों में बनाई दूद लोटवा की बात करेंगे तो दूद लोटवा जो है ये गोंड जनचाती में ही मनाया जाता है तो इनकी प्रत्था है ये गोंड जनचाती की प्रत्था है फिर गुद्ना कलाकार जो होते हैं इन्हें गोधारिन कहा जाता है गुद्ना कलाकार को क्या कहा जाता है गोध जाती जो है नर्मदा और तापती नदी के किनारे पाई जाती है जो द्रविण भाषा होती है जो यह कोरकु शब्द है यह द्रविण भाषा से आया है द्रविण भाषा से यह लिया गया है और द्रविण भाषा के शब्द से लिया गया है तो यह कोरक जिसका आर्थ होता है किनारा तो आपसे पूछा जा सकता है कि किनारा जो है किनारा के अधार पर कौन सी ऐसी जन जाती है जिसको दिया गया है तो वो होगा कोड़कू जो की नर्मदा और तापती नदी के किनारे पर पाई जाती है इसके बाद इसकी उपजातियों की बात करेंगे तो इसकी उपज सह से नाम दिया गया जो पछमणी में रहने कोर्कु परदया गया दिया रहा ज приложit उठाइ कि पुजा रहे हां गवार को प्रदिया दकने जान पर movesा को पहा सकते हैं सहरिया की जब हम बात करेंगे तो इनके निवासस्थान को सहराना का गाजता है उनके जो प्रमुक बात करेंगे थाना Имसigkeit में का जाता है आप क्रशी को लेकर कि जब हम बात करेंगे तो बीलो की जो क्रशी होती है इसे चिमाता कहा जाता है तो आपसे पूछा जगते है कि जो चिमाता है ये किस जनजाती की क्रशी को कहा जाता है तो सही option का अंसर क्या होगा बील इसके बाद गोंड के बारे में बात करेंगे तो इ फिर कोन के प्रमुक देवता जो होते हैं, इनको जब हम देखेंगे, तो यह कौन होते हैं, जो कि मुख्य देवता माने जाते हैं, यह माना जाता है कि यह साल के पेड में निवास करते हैं, फिर ठाकुर देवता, तो जो ठाकुर देव हैं, यह भूमी के लिए अधिकतर माने में जताते हैं, मतलब जो क्रशक होते हैं इनके वह बूमी पूजन के सामें ठाकुरदेव की पूजा करते हैं, इक हो पTakeव गूण Нулам करते हैं फेर के हम नेक्सट बात करेंगे हल्म areas जो काफी प्हल्म मुझा detto यह कौटीन इन पुझादरी जाता है फिर पुझा यान ली बैंगर इन एस पुझा देबुर मैं कब देवरी बैग लोग्म जन जाती करेंगे स्वयम को द्रविण के वन्शज मानती है एक चीज आपको याद रखने के जरूरत है कि बैगा जो होती है बैगा जन जाती है और गोंड जन जाती है दोनों ऐसी जन जाती है जो स्वयम को द्रविण के वन्शज मानती है किनके द्रविण के वन्शज मानती है इसके बाद सम्विधान के पाचवी अनुसूची में आदिवासी छेतरों को कवर किया गया है कौन सी अनुसूची है जिसमें आदिवासी को कवर किया गया है पूरकुओं की जब हम बात करेंगे तो कोर्खुओं में पेडियार और भूमेका ये जो दो होते हैं इनको अतिसम्मानिय दर्जा दिया जाता है या इन्हें अतिसम्मानिय दृष्टी से देखा जाता है इसके बाद जो अफ़रन विवा होता है ये किनका है तो अफ़रन विवा जो है भी लोगों का है और जो गोल कधेडो होता है तो गोल कधेडो होली के अफसर पर मनाया जाता है जहाँ पर जो लड़किया होती है गोल गेरे में नाचती है एक गोल गेर होता जिसके अंदर लड़किया नाचती है और इस पर क्या कहा जाता है गोल कधेडो यह हमेशा होली के अफसर पर मनाया जाता है फिर मद्यप्रदेश में पूर्वी चेत्र जो होते हैं यहाँ पर मद्यप्रदेश के पूर्वी चेत्रों में सबस्यादा बैगा लोग पाई जाते हैं पूछा सकते हैं मद्रप्रदेश के पूर्वी जित्र में कौन सी प्रजाती पाई जाती है जनजाती पाई जाती है तो वह है बैगा फिर जंगलियों को भी जंगली ये किसे कहा गया है ये नाम किसे दिया गया है तो ये नाम दिया गया है भारिया जनजाती को तो आपसे कहा जा सकता है कि जंगलियों को भी जंगली ये किसे दिया गया है नोटेशन तो ये आपको सही option में सही option किया इसका तो वह है भारिया जन जाती फिर हम बात करेंगे कि जो बुड़ा देव हैं इन्हें मुर्गे नारियल और मदेरा चड़ाई जाती है बुड़ा देव को क्या क् सब्सक्राइब के जो बंक्ताई और मुख्यत है दिना रúp लंक्रेम्री प्या जाती है तो उत्तर साम टेक्लियों प्रस्टी ने की स्व्हामिकया को आई जाती है क् टो सहार्या थैस अमक्रते को के लेह बॉठ सी करेंगे लोग जन पा सांती है शिर मते उत्य होत्यां नहीं गूया किसे आप आपको और रोप्षें में क्ल्यान पंच्राइत को your landlord मंध्य प्रदेश जो अध्यम जाती है क कल्यांड विल्द बनाया गया था जिसर नाम हो ईंजाती कल्यांड विल्द ही नख़रें यह दिला गया था बाद अतालिक पूंगर आदिवासी ऐवम हरीजन गल्यानय विभाग इसका नाम रख दिया गया था। मैं तो जो कोल की पंच्रायत होती है उसे क्या कह जाता है तो उसे कहा जाता है गोहिया. कोल की पंच्रायत को गोहिया कहा जाता है फिर मद्यप्रदेश में अदेम जाती कल्यांट विभाग है जिसकी स्थापन कपूची उननिस सो चौच में बाद में इसका नाम बदलकर आदिवासी एवं हरिजन कल्यांट रख दिया गया था उननिस सो पैसेट में तो आपको कंफ्यूज नहीं हो नहीं जब वो तो यह आपको थोड़ा ध्यान देने के ज़रुरत पड़ेगी आप ऐसके बाद एक शहत पीने का पर्व आता है यह बैगा जन जाती अधिकतर उन्ही लोग में मननाया जाता है ये एक साल में एक बर मनाया जाता है enginehehe कोर्कू में सबसे ज़ादा अब मनुष्य है दा रागिनी नृत्य जो है यह सहरीया लोगों का उत्ता है जहांपर लेंगा डुल डुल गोडी के थुरू यहाँ पर यह नृति किया जाता है फिर खंबस्वांग जो है यह कोरकु का है और जो जर्वट है जर्वट एवं दशेरा यह बैगा लोगों में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है इसके बाद हम बात करेंगे तो जो लकड बगगा होता है लकड बगगा और जिदंब या हिंगोला या रास नौटंकी और मन सुखा तो यह है यह कुछ लोग में रिते हैं जो कि बुंदेल खंड में अधिकतर देखने को मिलते हैं फिर फेफरिया और मांडलपा काठी आड़ा खड़ा नाच या जंड़ा नाच या फिर गंगौर यह जो है यह अधिकतर निवाड के लोक मिलते हैं तो आपको कभी-कभी नाम दे सकता है कि गंगौर जो है, या जो आड़ा-कड़ा-नाच है, ये कहां के नृत्य हैं? इसके अलावा, ऐसे आपसे बुंदेल खंड का भी पूछ सकता है कि ये जो लकडबगगा है, या जिदंब है या हिंगोला है, ये कहां के लोकनृत्य है, तो आपको गंफ्यूज नहीं होना है, आपको इस पे ध्यान देना है, मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगे कि भी आपको चीजे याद होंगी, हम सिफ to the point आपको crisp manner में चीजे दे रहे हैं, इसी इसमें कि हम previous year से compare करकर आपको points बना बना के दे रहे हैं, तो हमारे जो वीडियो से इससे आपको बहुत से questions ऐसे मिलेंगे, जो आपके MPPSA की paper में आपको प्री में वहाँ पर देखने को मिलेंगे, तो इसलिए प्लीज इससे जादा से जादा याद कीजिए, आपके लिए बहुत helpful होंगे, अब हम बात करते हैं, बगेल खंड की, तो इससे पर्व मनाये जाते हैं, और मालवा की बात करेंगे, तो यहां पर मांडवा, चित्रावन ऐसे पर्व मनाये जाते हैं, निमाड तो यहां पर नवरतन या गोरधन ऐसे पर्व मनाये जाते हैं, फिर जब हम बात करेंगे, तो गोंड में परधान होते हैं, भगरिया होत यहां पर रोतिया रोतेले होती है और मारिया की जब हम बात करेंगे तो मारिया में यह होती है मेटा कोर्टेयू फिर हम बात करेंगे कोल की तो कॉल की कौन से उप जातिया होती है तो यह होती है रोतेले माडिया की जब हम बात करें कि माडिया में तीन होती है एक होती है मेटा कोई नोर एक होती है अलोम माडिया और एक होती है दंडामी यह तीन हो गए जो इसकी उपजातिया होती है इसके बाद हम कुछ एक हमारा लास पॉइंट जो हम देखेंगे वह यह है कि जो विल्मा होता इसके बाद का hidra courses, जहेत करें तो यह मुणिया का होता है, विनाकी तो यह भौपाल क सही को का होता है और साथ के तरागést के जками गौाइनगा वाल्यर की कि जन्जाती का होता है तो यह थे आज के कुछ इंपॉर्टन्ट पॉइंट्स हमारी ité शन जातियों से है कि हम आपको जादर जादर चीज़े याद करवा पाएं और आपके जादर जादर सिलेबस को कवर कर पाएं कम से कम टाइम में रिविजन करते रहिए, मौक टेस्ट लगाते रहिए, साथी साथ हमारे टेलेग्राम के लिंक के थूँ आप जाकर के हमारे टेलेग्राम से टेलेग्राम ग्रुप से आप ये PDF भी ले सकते हैं और आप उसे बार-बार पढ़ जाके